अखाला में आईए खबरों का सिलसिल आगे बढ़ाते हैं पोकस करते हैं राजस्थान में चुनाव खोशित नहीं हुए वहाँ गोलियां चलने लगी हैं सुखदेव सिंग गोगा मेडी की हत्या के बाद पूरे राजस्थान में बवाल चलता है सुखदेव सिंग की हच्चा के विरोध में राजस्थान में प्रदर्शन हो रहे हैं जैपूर में सिंधी कैंप में राजपूत हॉस्टल के बाहर करनी सेना विरोध प्रदर्शन कर रही है वहीं जिस हस्पिटल में सुखदेव सिंग गोगा मेडी की आपका शव रखा गया है उसके बाहर भी लोग धरने पर मैठे हुए हैं जैपूर ही नहीं बलके दूसरे शहरों में भी गोगा मेडी के समर्थक सड़क पर उतर आए हैं और दोशियों पर कारवाई की मांग कर रहे हैं उदैपूर, कोटा, जैपूर, बुंदी, अलवा, अजमेर में भी कई सारे प्रदर्शन किये गए हैं अब वहीं गोगा मेडी के हत्या के बाद जैपूर में करणी सेना के समर्थक गुस्से में है जैपर में करणी सेना के कारेकरता, प्रतशन और विरोद मार्च निकाल रहे हैं उसी मार्च के साथ चल रहा है हमारे सःयोगी भवानी सिंग और भीलवाड़ा में भी लगातार प्रतशन जा रही है और वहीं लॉरेंज विश्णुई के गुड़गों ने मान ली है, इसकी जिम्मेदारी ली है, आगे की करवाई क्या होगी और करनी सेना किसे दोश दे रही है, चुनी हुई बीजेपी सरकार को या अशो गहलोत को अनन्द ये जो हत्या हुई है, ये हत्या केवल पहली नहीं है, राजस्तान के अंदर लगातार जो लोरेंज विश्णुई गेंगे, ऐसी हत्याओं को अंजाम देती है, एक साल पहले राजु ठेट हत्या कांड हुआ, उसके बाद में ये है, और करनी सेना का आरोफ है, पिछ पूरे राजस्तान में इसी तरीके से प्रजशन करें, जैपूर के अंदर जो वाल सिटी का इलाका है, वहां पर लगातार प्रजशन चल रहे हैं, और जाहीर तोर पर प्रजशन है, यहां पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है, यहां कडी की गई है, पीछे बैरिकेटिंग ल देकर है, आनन्द की आरोप क्या लगा रहे हैं, आरोप यह लगा रहे हैं कि उसको सुरक्षा, गोगा मेडी को सुरक्षा जानबूज कर नहीं दीगी, जी अच्छा, भवानी, मैं वापस आपके और लोटता हूँ, भवानी, आप मेरे साथ बने रही है, राहुल कोशिक के हत्या के बाद, जो लोगों में आकरोश देखने को मिला, सड़के जाम कर दी गई, टायर जलाए गए हैं, यही नहीं जो ट्रेन थी, उसको भी रोग दे गया, 20-25 मिनिट तक ट्रेन रुकी रही, पूरी करेक्टरी को पुलिस ने चावनी में तब्दील कर दिया, भारी पूरी विलवाड़ा की सारी तेसिले लगबख बंध हैं, और पूरे 36 कौम में बहुत आक्रोश है, और जब ततकली सरकार और ब्यूरो के सी कि मनसा वही नजर आती है, जब पंजाब बार बार उन्हें पताया कि उन्हों पर हमला हो सकता है, तो उस सरकार ने लिलेंसी ने वहाँ पर जो आपके थे पत्रकार उन्हों ने जाके उनको बताया कि यह गाड़ी अत्यार उन्हों प्योग ली है, यह लापरवाई पुलीस की नजर आती है, इसकी CBI जाच होनी चीए, इसकी CBI जाच होनी चीए, और पूरा जो गैंग्स्टर का जो पूरा चेन बनी जो भी है, लोरेंस जो भी नाम आ रहे हैं, रोईद गोदरा वगरा, एक्सवाई जेट, उनको सब की पूरी जाच होके, उनको एंकाउंटर करना है, समाज की यही मांगे, बाकी बिलवडा, राजस्तान, भारत, पूरा भारत बद होंगा, चक्का जाम करेंगे हमेंगेंग गोगामेडी क्यों करनी सेना के अध्याक्ष सुकदेव सिंग गोगामेडी को थ्रेटिन कर रहे थे, उनकी जान को खत्रा क्यों था? तो कहींने कहीं उनको तकलीप थे, और मेरे को यूँ लगता है कि लॉरेंस विश्णोगी कहीं कहीं आई-ए-ए-स-ई से उनके टार जुड़ेवे हो सकते हैं, जो अगर इंदुवाइती नेता को क्यो टार्गेट करेंगे, टार्गेट को वही करनन है, तो कहींने के उनके समाज के लिए नेता हैं जनमें बहुत सारे समाज के निताओं के इसे अपने जान से यहां पर ग्यापन देना आया थे भारी संख्या महिला पहुंची ती ग्यापन क्यों नहीं दिया गया है कि इससे पहले भी कही वार सरकारों को ग्यापन दिया है पर सरकार का जो डिलर अविया है इन्होंनों कोई भी रिजल्ट नहीं दिया है इससे पहले सुब्देव रादा ने खुद ने अपनी सिक्रूरिटी की डिमांड के लिए भी ग्यापन दिया था और सरकारों के पास गयते है पर सरकार उसमें भी डिली रही उन्हें वो लोग सुरक्षा नहीं दे पाई तो कहीं न कहीं जनता का और पब्लिक का आक्रोष भी हैं और सरकार पे विश्वास भी उद चुका है उंसे पूछे आप जो भी मुख्यमंतरी बनेगा है बनेगी उंसे क्या उमीद है रायस्थान में आप जो भी मुख्यमंतरी बनेगाarnet से क्या उमीद है क्या मांग करेंगे अब नई सरकार बनने जा रही है नय मुख्य मंतरी बनाने जारे हुए कि जिस पकार दादा को हुए उन तो शपत भी लेंगे आप क्या प्रतिकिरा देना सारे हैं उसको जैसे गुश के सुगदेव गोगा मेडी को मारा वैसी इन हत्यारों को भी गुश के उनका एंकाउंटर किया जाए राहूल बहुत भुत धन्यवाद मैं वापस भवानी के पास जाता हूं भवानी वहां पर भ कर देक है सुपने लीडम वर आई है तब देखे थर्णा प्रोबुश्टry लोगा तारिये जा लिए और आप देखे कि यहां पर लाठी वाठ्या दीलेकर यह था कि आतिक्या लुवकि यह क्यों लिए यह क्यों लिए लाठी यह जेम ने कि लोग वासनं में कर दो यह सरकार थी वह निकमी सरकार थी परसाइशन उसके बसमेरी था कैसे सारसाइश चलाया जाता है उन्होंने उन्होंने सरकार Ihrer अन्छान से नोटी साहरगा था सरकार के पास क्यों नहीं आप मुझे बताओ आप मुझे बताओ जब राजस्तान पुलीस को तीन महीने पहली बदा चल गया था कि सुक्देव सिंग जी को मारने की प्लैनिंग चल रही है तो क्यों नहीं सरकार ने आप बताओ मुझे मुझे ही बताओ कि हमारे भाई को उसे प्लब हो जायाएं उनसे पुछीए कि नियाय कैसे होगा नियाय नियाय तस्वीरें आनंद मैं आपको तस्वीरें बता रहा हूं कि यहां पर लाठी डंडे लेकर भीड काफी बढ़ती जा रही है प्रदर्शन है वो उग्र होता जा रहा है यहां पर और मांग क्या करें एक ही मांग करें राजसान के डीजीपी को सस्पेंड किया जाए यह सबसे ब बल प्रदर्शन होगा क्या मामला हाथ से आगे निकल जाएगा हथ से आगे निकल जाएगा यह देखने वाली बात है क्योंकि करनी सेना के प्रदर्शन कारियों का कहना है कि पुलीस इस ताक में है कि कैसे बल प्रदर्शन के साथ वहां पहुंचे प्रदर्शन कारियों को अलग कर सके हटा सके